हेलो गाइस, तो आज किस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, अगर आपका ये Olamet app ओपन नहीं हो रहा है तो आप इस प्रॉब्लम को किस तरह से solve कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को यही बताने वाला हूं। वीडियो को एंड तक देखना है, वीडियो को कहीं पर भी स्किप नहीं करना है। तो चलिए गाइस फटाफट वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइस इस प्रॉब्लम को solve करने के लिए सबसे पहले आपको सेटिंग्स ओपन कर लेनी है। सेटिंग्स ओपन हो जाने के बाद गाइस यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा ऐप्स का या ऐप्स एंड नोटिफिकेशंस का, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद गाइस आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सी ऑल ऐप्स का या मैनेज ऐप्स का, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद गाइस यहाँ पे आपको Olamet app को ढूंढ लेना है। तो चलिए मैं ढूंढ लेता हूँ। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं मुझे Olamet app मिल चुका है। इसके बाद इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद गाइस आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो गाइस यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा स्टोरेज एंड कैचे का, तीसरे नंबर पे आपको यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद गाइस आपको क्लियर कैचे पर क्लिक करना है। इसके बाद क्लियर स्टोरेज पर क्लिक करना है एंड गाइस ओके पर क्लिक करना है। इसके बाद गाइस आपको बैक आना है। बैक आ जाने के बाद गाइस आपको दूसरे नंबर पे एक ऑप्शन मिल जाएगा परमिशंस का, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद गाइस ये सारी परमिशंस अलाउ कर देनी है। तो चलिए गाइस फटाफट मैं एक एक करके सारी परमिशंस को अलाउ कर देता हूँ। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं सारी परमिशंस अलाउ हो चुके हैं। इसके बाद आपको बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद गाइस आपको पूरा बैक आ जाना है। इसके बाद गाइस आपको अपना प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। इसके बाद गाइस यहाँ पे आपको सर्च बार दिख जाएगा, आपको सर्च बार पर क्लिक करना है। एंड गाइस यहाँ पे आपको Olamet app को सर्च कर लेना है। इसके बाद गाइस ये एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे आपको देख लेना है, यहाँ पे आपको ओपन ही दिखना चाहिए। अगर गाइस आपको ओपन की जगह पर अपडेट लिखा दिख जाता है तो आपको अपडेट पर क्लिक करके इस एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है। एप्लीकेशन अपडेट हो जाने के बाद गाइस आपको अपना फ़ोन एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। इसके बाद आपका प्रॉब्लम जो है solve हो जाएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें एंड चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए। Thank you.